यार इस वीडियो को ना दबा के शेयर करना क्योंकि यह हमारी आज तक की सबसे बहतरीन वीडियो हम बना रहे हैं क्योंकि आज मैं आपको ऐसे medicinal plant ऐसी जड़ी बूटियों के बारे में बताऊंगा जिनसे कि आप अपने घर में लगा के अपने पूरे गाउं का इसका इलाज कर सकते हैं और इससे आप अच्छा profit भी कमा सकते हैं तो सबसे जो नंबर वन plant है हमारा इस कड़ी में इसका नाम है इंसुलीन इसका नाम इंसुलीन इसलिए पढ़ा है जो शूगर एक ऐसी बिमारी है जिसका इंसुलीन के इंजेक्शन लगाने पड़ते हैं जब उनका शूगर जादा हाई हो जाता है तो यह कैसा प्लांट है इसका पत्ता डिली जैसे शहर में 20 रुपे का बिकता है और चंडीगड में 5 रुपे बिकता हुआ मैंने खुद देखा है तो इसके 2 से 4 पत्ते खाने फिर मैंने जड़ी बूटियों का यह पाउडर तियार कराया अपनी माता जी पे इसको टेस्ट किया पिछले 2 महिने से मेरी माता जी को 400 शूगर रहता था लेकिन आज वो बिलकुल नॉर्मल है यह पाउडर खाती है और इंसुलीन के पत्ते खाती है बस उनकी दवाई भी और इंसुलीन के एजेक्शन भी नहीं लगाने पड़ते हैं वहीं से मुझे इसकी प्रेंड ना मिली और दूसरा जो सबसे शानदार प्लांट है हमारा इसका नाम है जी स्फेज चंदन इसका इतना फायदा है फाइनेशली पहले तो मैं बताना चाहूंगा मैं इसके बारे यह कि बच्चों की एकिसम से ऐफ sont यह उगई है चंदन की जो लकडी होती है इसको उप दालके रखें जब भी आप पानी पीते हैं उस लकडी का पानी पिए उससे भी बी-पी कंट्रोल होता है और इसके पत्वां का पाउड़र भीः बना सकते हैं और इसके बाद तो हमा जिन हमारे बजरुगों का बच्चों का दूद नहीं पचता है वो इस प्लांट के जो पत्ते होते हैं पत्तों का पौडर बनाके एक चम्मच लेंगे तो एक दूद एक गिलास दूद से भी जादा इसका फायदा होगा आपको अब दोस्तों मैं आपको जो प्लांट दिखा यह प्लांट तो आप अपने घर में जरूर लगाएं इसको कहा जाता है कपूर का पौधा और इसके फायदे सुनके आप हैरान हो जाएंगे उसके होने से आपके घर में कोई सांप भी नहीं आएगा सांप पोधे से दूर रहता है बस पोधा औरिजिनल होना चाहिए अगर कहीं पर भी बुखार का वाइरल अटैक कर रहा है तो कपूर के साथ आप छोटी लाइची दोनों का मिश्रन लेंगे तो आपका बुखार का वाइरल अपने आपके परिवार से दूर भाग जाएगा और अब जो आप प्लांट देख रहे हैं इसका नाम है आप बंसा जिसको अडूसा भी कहा जाता है ये बुखार का जुखाम का नजले का जितने भी तरीके का वाइरल होता है उन सब को कंट्रोल करता है इसको आप अपने घर में नहीं लगा सकते तो गुर्दवारा मंदिर मस्जिद कहीं भी लगा दीजिए ये आपके पूरे गाउं में जितने भ पूड़ी मिश्री मिला के आप मरीज को देंगे तो धाई गंटे में आपको मातर इसका रिजल्ट मिल जाएगा दोस्तों जो आप ये पोदा देख रहे हैं इसको स्टीविया का पोदा कहा जाता है और इसके जो फाइदे हैं वह आप सुनके हरान होंगे इसका सबसे पूदा है इसके पते बहुत मिठे होते हैं पतों का पौडर बना के आप चीनी की जगह यूज कर सकते हैं आपको मिठे का मिठा मिल गया और आपको एक इलाज भी मिल गया और इसका और भी फैदे हैं जिलोंगों को गैस रहती है वो भी इसका पौडर का यूज कर सकते हैं मोठपई से परिशान है, उसमें भी इसका इसका इसमाल किया जाता है, बीपी में भी इसका यूज किया जाता है, यह एक बहुत ही जड़ी बूटी। वहला बड़ा शांदर पोदह है, इसकी की medicinal value बहुत ज़्यादा है तो दोस्तों आप ये जो पोधा मेरे हाथ में देख रहे हैं ये भी एक शानदार चीजा इसका नाम है अंजीर और इस पोधे का जिल लोगों के हाथ पैर कांपते हैं ऐसे और या कहीं लोग शराब बगरा पीते हैं उनके भी हाथ पैर कांपने दोस्तों पोधे तो और भी बहुत ज़्यादा है चोटी लैची बड़ी लैची मुलठी हमने एक जिम्मेदारी लिया है कि जो भी जितने भी तरीके medicinal plant है वह हम गर गर पहुंचाएंगे चाहे हमें प्लांट पहुंचाने हो चाहे सीड पहुंचाने हो हमने एक ये स्पेश इन सबी चीजों को आप अपने घर बैठे मंगवा सकते हैं यहां पर एक WhatsApp नमबर आ रहा है इस पे आप अपनी डेटेल भेजिए अपना पता भेजिए और आपको कौन सा पोधा चाहिए पाउडर चाहिए बीच चाहिए तो वह हमें आप लिख डालिए तो आपको हमाई आ इन पोधों के बारे में इन मेडिसनल चीजों के बारे में पता चल सकत लाइक भी करें और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल भी न भूले